नमस्कार कैसे हैं आप चारा घुटाले मामले में सजायापता लालू प्रसाध्या तब पहले अपने परिबार कुनवे में अकेले सजायापता पराधी थे चार सीटिट भी अकेले थे अब लालो ने अपनी पत्नी राबरी देवी अपने नौमी फेल बेटे डिप्टी स्रियम तेजस्वी आदब राजसवा की सांसत मीसा भारती सब को चार सीटिट बना दिया CBI ने लालु यादब, उनकी पत्नी रावरी, तेजस्वी यादब और मीसा भारती चारों के खिलाब चार सिट दाखिल कर दी रहे है चार सिट लेंड फॉर जॉब के मामले में लालु जब इस देश के रेल मंत्री थे, तो गरीबों को मिडल फैमली के लोगों के जमीन छीन कर उन्हें फॉर्थ ग्रेट के नौकरी दिलाने का लालस देकर जमीन छीन लेने का धंदा करते थे लालु का रेल मंत्री के रूप में ये एक अलग धंदा था इसी मामले में CBI ने चार सिर्दाखिल की है इसी मामले में CBI ने तेजस्तुयादब से पोष्टाज की थी रावरी देवी से पोष्टाज की थी तेजस्तुयादब का वो शांदार घर कोठी दिल्ली में दिखा था इसमें अपनी पतनी के साथ मौज ले रहा था और वो घर किसके नाम है ये गुम्नाम था तो बाद में पता चला कि एक नेजी कमपनी एक फरजी कमपनी जो कागज पर बनाई गई है वो इसलिए बनाई गई कि लालू के कुनबे के लोगों ने लालू के दोस्तों ने जो वसुली करते थे उन्हें एक कमपणी बना रखी थी फरजी कमपणी दरसलों कमपणी तेजस्वी की थी और उसी कमपणी की ये कोथी है दो शानदार कोथी सैकरो करोड की है लालु यादभ के बेटे की है अभ इस घर की भी लिलामी निलामी होगी और लालू यादव के पूरे कुनवे के साथ लालू जेल जाएंगी तब आपको याद आएगा कि प्रधान मंत्री मोदी ने इस देश से अभी यह हपता पर पहले ही तो वाइदा किया था और कहा था कि इन सब की गारंटी है 20 लाक करोड की बैमानी की तो मेरी भी एक गारंटी है सुन लिजे प्रधान मंत्री क्या कह रहे थे क्या ये गोटालों की गारंटी को देश स्विकार करेगा देश स्विकार करेगा लेकिन दोस्तों मैं आपके बीच मैं से पल करके बढ़ा हुआ हूँ आपसे साथ काम करते करते आपने मुझे यहाँ पहुचाया है तो आज मैं भी एक गारंटी देना चाहता हूँ देदो देदो अगर उनकी गोटाले की गारंटी है तो मोदी की भी यह गारंटी है और मेरी गारंटी है हार गोटाले बाज पर कारवाई की गारंटी हार चोर लुटे रे पर कारवाई की गारंटी है जिसने गरीब को लूटा है जिसने देश को लूटा है उसका हिसाब तो हो करके रहेगा आज जब कानून का डंडा चल रहा है जब जेल की सलाके सामने दिख रही है तब जा करके यह जुगलबंदी हो रही है उनका कॉमान मिनिमम प्रोग्रेम ब्रस्टा चार के विरोत एक्शन से बचने का ही है जी देश के प्रणान मंत्री ने ये भरोसा दिलाया था कि किसी को छोड़ूँगा नहीं तो फिर सवाल ये है कि क्या सचमुझ CBI दवाब में होती है जो आरोप लगाया जाता है जिस पर राजनिती होती है अक्सिर सरकार पर CBI के इस्तिमाल का दवाब होता है ऐसा आरोप भी लगता है सुप्रिम कोट ने एक बार CBI को सरकारी तोता कहा था मनमोहन सिंग के काल में सरकार इसी लिए होती है और प्राइम मिनिस्टर ने ये दिये वाइदा किया था कि छोरूँगा नहीं इसका माइने है इस सच से बिलकुल इंकार नहीं किया सकता कि जिसके पास सत्ता होती है समेदारी उसी की होती है यही कारण है कि जब से उत्तर प्रदेश में योगी आदितनात की सरकार आई है तब से माफिया गुन्डों की संपत्ती छीनी गई है और सब के सब जील में गए है और वह कि उनकी संपत्ती छीन करकी आज योगी आदितनात वहां गरीबों के लिए घर बना रहे हैं ये एक सपना है कि लालू पूरे कुनवे के साथ जेल जाए और वो सपना साकार हो रहा है यही बाइदा तो प्राइम मिनिस्टर नहीं किया था तब लालू अकर दिखा रहे थे कि मैं फिट हो गया हूँ मैं प्राइम मिनिस्टर मोधी को फिट कर दोंगा कि शाविश साथेगन कि बहुत दिन के बाद कि आप लोगों से कि इलाज के बाद बात हो रही है प्रेश को समधित कर दोंगा कि अब पुरी तरह से प्रीट हो गया है अब परिया से फिट कर दोंगा कि अब प्रेश कर दोंगा कि अब इस चक्की में वो तेजी से पीसे जाएंगे तो क्या चार से इतनी जल्दबाजी हुई है उसका वही कारण है लालू को भाड़ी पर गया लोग अब तुलना कर रहे हैं कि ये दो कुनवा एक जैसा है लालू कुनवा और सुनिया कुनवा सुनिया का पूरा परिबार भी जमानत पर है लालू का पूरा परिबार भी जमानत पर है ऐसा बहुत कम होता है कि पूरा का पूरा परिवार ही जमानत पर है और जील जाने का इंतजार कर रहा है तब समझ में आएगा प्रभान मंत्री मोदी के वाइदे क्या थे और क्यों ऐसा खौफ हुआ कि सब के सब जो सियार बिलार सब एक जगा जुट रहे थे वो फरफरा कर भागने लगे दरसल सब के अंदर ये खौफ होने लगा सकता का ये खौफ होना चाहिए प्रभान मंत्री मोदी से एक बार इंटर्विव में पूछा गया क्या आप से लोगों को डरना चाहिए उन्होंने ये नहीं कहा कि नहीं डरना चाहिए उन्होंने कहां डरना चाहिए चोडों, बैमानों, धुर्तों को डरना चाहिए आज मोधी उन सब को इसलिए डरा रहे हैं और देश निर्भी खोड़ा है पधान मंत्री मोधी का ये वाइदा इतना जल्दी अमल में हो जाएगा ये समझ से पड़े था महराष्टे बिहार तक इसी लिए मातम है केजरी इसी लिए कूद रहा है भर भरा रहा है निश्यत रुपसिक पधान मंत्री मोधी के इस एक्सन के बाद ऐसा लग रहा है कि लालू का कुनवा अब पूरी तरह से जेल जाएगा तो फिर बिहार में क्या होगा बिहार में सत्ता किसकी होगी क्या नितीश कुमार फिर डूपते नाव को देख करके इधर कुदेंगे या फिर नितीश के निकम्मेपन को भी सजा में ले लेकिन हम बात ये है कि जिस लालू ने बिहार को बरबाद कर दिया समाजिक न्याय के नाम पर अपने परिबार के लिए कि न्याय करता रहा जिसका नौमी फेल बेटा डिप्टे सीम हो और वोंका सामराज्ज हो जिसका पांचमी फेल बेटा राज्य का स्वास्त मंत्री बन जाए पर्यावरन मंत्री बन जाए उस सोचिए उस राज के पर्यावरन का क्या हाल करेगा उमेद की जानी चाहिए कि बहुत जल्द मोदी ने जो भरोसा दिला दिलाया था इस देश को वो जमीन पर उतरेगा बर्बोले लालू का पूरा गुनवा जेल में होगा और पूरे देश के लिए मिसाल होगा तो क्या प्राइम ओनिस्टर मोदी सबसे जढ़ा परीबार बाध का खात्मा चाहते हैं इसलिए चाहे वो लालू का कुनवा हो चाहे वो पावार का कुनवा हो चाहे वो गांधी कुनवा हो इस पर चोट मार रहे हैं लालू यादब के उपर चार सिट के बाद अब बाड़ी किसकी होगी हो लेकिन हम चीज़ याद रखिएगा यह मामला इतना सामान भी नहीं है कि चार सिट हो गए क्या चार सिट होने के बाद तेजस्ट्वी यादब कुरसी छोड़ेंगे लालू प्रसाद एदब के खिलाब जब चार सिट हुई थी चारा गोटाला महमले में तो एक प्रेसर बना उस समयों खुद को किंग में करका करते थे प्रधान मंत्री थे देव गोडा और देव गोडा को उन्हें धमकाया था कि तुमने चार सिट करवा दिया सीबियाई से तब भी सरकारी सीबिये चार सिट करती थी ये समझ में आता था देवेगोडा के घर खोज करकी लालू ने धंकाया था तो देवेगोडा ने उस समय का था कि मैं इस देश का प्रथान मंत्री हूँ तुम्हारा भैस नहीं कि जब चाहो तब कहीं हांक दो लालू को तब समझ में आ गया था कि उनका खेल खत्म हो चुका हुआ है और फिर उन्होंने इस्तिफादे करके खुद जेल चले गए बीवी को बना दिया तो तेजस्वी अब जब जेल जाएगा तो किसे सत्ता थमाएगा तब तो प्रथान मंत्री थे देवेवड़ा सब कुछ आसानी से हो गया क्या मोदी युग में इतनी आसानी से जेल जाते अपने बेटे की सत्ता तेजस्वी की बीवी को थमा देंगे ये खेल क्या होगा ये दिलजस्प है देखिए इन बैमानों की टोली का मुदी अब क्या हाल करते हैं